नमस्कार, AB Star News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सोहन सिंह। sri lanka चल रहा है। sri lanka में जिस तरह के हालात बन गए हैं वो सोचने पर मजबूर करते हैं कि कैसे एक देश की स्थिति देखते ही देखते इतनी बिगड़ जाती है। वहां पर हंगामा, हिंसा, आगजनी और आक्रोश देखने को मिल रहा है। घरों को आग लगा दी गई है, नेताओं के घर फूंक दिए गए हैं। पांच, माफ कीजिएगा, आठ लोगों की मौत की खबर अभी तक सामने आ रही है, जिसमें सांसद भी शामिल है। पूर्व प्रधानमंत्री महिंदा राजपक्षे के पैतृक घर को फूंक दिया गया है। आज से करीब 18 साल पहले साल 2004 में जब महिंदा राजपक्षे ने प्रधानमंत्री की कुर्सी संभाली थी, उस वक्त भी sri lanka मुसीबतों से घिरा हुआ था। sri lanka सुनामी का दंश झेल रहा था और जो बोझ है वो sri lanka के खजाने पर भी पड़ गया था, जिसके बाद वहां पर हालात बिगड़ने लगे थे। उस दौर में भी जनता ने महिंदा राजपक्षे को चुना था और उन पर जिम्मेदारी ज्यादा थी। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ कि महिंदा राजपक्षे ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। sri lanka की अगर तस्वीरों को आप देखेंगे तो उन तस्वीरों को देखकर आप खुद ब खुद अंदाजा लगा पाएंगे कि किस तरह के हालात sri lanka में बने हुए हैं। हर ओर आग लगी हुई देखने को मिल रही है। वो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, उन तस्वीरों पर भी आप नजर जरूर डालिए। लेकिन जो हालात वहां पर बने हुए हैं, उन हालात तक sri lanka कैसे पहुंचा, इस बारे में सोचना बेहद जरूरी है। और सबसे ज्यादा जरूरी ये कि आखिर sri lanka में पनपे इन हालात से दूसरे देश क्या सबक ले सकते हैं, क्योंकि ये तस्वीरें जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये तस्वीरें पूरी कहानी को खुद ब खुद बयां कर रही हैं। देखिए किस तरह से प्रदर्शन हो रहे हैं। महिंदा राजपक्षे इस्तीफा देते हैं, उसके बाद से उनके समर्थक जो हैं उन्होंने हंगामा शुरू कर दिया था और, और जो राष्ट्रपति gotabaya rajapaksa हैं उनके कार्यालय के बाहर भी खूब प्रदर्शन देखने को मिला था। मारपीट की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं, घरों में आग लगने की तस्वीरें सामने आ रही हैं और ये तस्वीरें जो आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाई दे रही हैं, ये पूरे मंजर को खुद ब खुद बयां करती हुई नजर आ रही हैं कि आखिर sri lanka जल कैसे रहा है, किस तरह से शहर दर शहर आग लगी हुई है। और ये तो सिर्फ चंद तस्वीरें हैं, जरा सोचिए उन लोगों पर क्या बीत रही होगी जो इस वक्त sri lanka में रह रहे होंगे, वो कैसे रोजी रोटी के संकट से जूझ रहे होंगे, वो कैसे दाने दाने के लिए मोहताज हो चुके होंगे। जो गरीबी दर है, जो महंगाई दर है, वो सत्रह फीसदी को पार कर चुकी है। ऑटो ईंधन के लिए लाइनों में लगे हुए हैं और जो लाइनें हैं वो किलोमीटर लंबी हैं। पेट्रोल नहीं मिल रहा है, डीजल नहीं मिल रहा है, आटे चावल का संकट पैदा हो गया है और महिलाएं, बच्चे बेबस नजर आ रहे हैं। sri lanka के मर्म को अगर आपको समझना है तो वहां के उन हालात का खुद ब खुद अनुभव भी करना होगा, क्योंकि ये वो दर्द है जिसे शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये डूबते sri lanka की तस्वीरें हैं। सड़कों पर मारामारी देखने को मिल रही है और अब तो आदेश दे दिया गया है कि दंगाई को देखते ही गोली मार दीजिए। रक्षा मंत्रालय ने यह आदेश दे दिया है कि अगर कोई दंगाई है, सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहा है, नागरिकों को चोट पहुंचा रहा है, तो उसे गोली मार दीजिए। बाकायदा रक्षा मंत्रालय की ओर से थल, जल और वायुसेना को इसके आदेश भी दिए जा चुके हैं। जो कर्फ्यू है उसकी मियाद भी बढ़ा दी गई है और जो प्रदर्शनकारी हैं वो उग्र होते हुए नजर आ रहे हैं। आखिर इस तरह के हालात कैसे पनप गए उसके बारे में भी आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले कुछ ग्राफिक्स पर नजर डाल लेते हैं। उन ग्राफिक्स के जरिए ताजा अपडेट आपको बता देते हैं। हिंसा में कम से कम आठ लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। इसके अलावा प्रदर्शनकारियों ने कई नेताओं के घरों में आग लगाई है। एक सांसद की मौत की खबर भी सामने आ रही है। रक्षा मंत्रालय ने दंगाइयों को गोली मारने के आदेश दे दिए हैं। स्क्रीन पर अपडेट हम आपको दे रहे हैं। सार्वजनिक संपत्ति लूटने, लोगों को चोट पहुंचाने पर गोली मारने के आदेश दे दिए गए हैं। साफ संदेश दे दिया गया है। महिंदा राजपक्षे के इस्तीफे के बाद sri lanka में जो हालात हैं वो और ज्यादा बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं और sri lanka में कर्फ्यू की मियाद को 12 मई सुबह 7 बजे तक बढ़ा दिया गया है। जो कर्फ्यू पहले से ही लागू था उसकी मियाद अब बढ़ा दी गई है। राष्ट्रपति ने शांति बनाए रखने और हिंसा रोकने की अपील की है। राष्ट्रपति लगातार ये अपील करते हुए नजर आ रहे हैं। राजनीतिक स्थिरता बहाल करने के लिए हम कोशिश करेंगे। किस तरह से sri lanka में राजनीतिक स्थिरता बनाए रखनी है इसके लिए कोशिश की जाएगी। आर्थिक संकट को दूर करने के लिए भी पूरी कोशिश करेंगे, ये भी राष्ट्रपति gotabaya rajapaksa का बयान सामने आया है। sri lanka से कोई राजनेता और उसका परिवार भारत नहीं आया है, ये भारतीय उच्चायोग ने साफ कर दिया है, क्योंकि तस्वीरों में आप देख रहे हैं कि महिंदा राजपक्षे के परिवार के साथ देश छोड़कर भागने की खबर इंटरनेट पर वायरल हुई थी। यह कहा जा रहा था कि वो देश छोड़कर भाग गए हैं, लेकिन अब महिंदा राजपक्षे के बेटे ने पिता के देश छोड़ने की खबरों को अफवाह बताया है। उन्होंने मीडिया में बयान दिया है कि उनके पिता ने देश नहीं छोड़ा है। महिंदा राजपक्षे ने बेटे जो उनके हैं उन्होंने पिता के देश छोड़ने की खबरों को अफवाह बताया है। साफ तौर पर कहा है कि जो ये खबरें हैं ये सिर्फ अफवाह हैं, मेरे पिता सुरक्षित स्थान पर हैं, परिवार से बात भी कर रहे हैं। नमल राजपक्षे जो एक वक्त में मंत्री भी हुआ करते थे sri lanka में, उनका ये बयान अब सामने आया है। तो, तो ये अपडेट हम आपको ग्राफिक्स के जरिए दे रहे हैं, जिनके जरिए हम आपको दे रहे हैं कि किस तरह के हालात यहां पर बने हुए हैं, किस तरह से लगातार हिंसा और हंगामे की तस्वीरें सामने आ रही हैं। आपको यहां पर बता दें कि sri lanka में महिंदा राजपक्षे ने सरकार विरोधी प्रदर्शनकारियों पर हमला करने और हिंसा फैलाने के बाद प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफे के बाद उनके समर्थकों ने हिंसा फैलानी शुरू कर दी थी। वहीं भारतीय उच्चायोग ने भी यह साफ कर दिया है कि sri lanka के कुछ राजनीतिक व्यक्ति और उनके परिवार के लोग भारत में नहीं आए हैं। इन खबरों का भारतीय उच्चायोग की ओर से खंडन कर दिया गया है। उच्चायोग ने सोशल मीडिया पर वायरल हो रही ऐसी सभी खबरों को गलत करार दिया है। आपको बता दें कि इंटरनेट पर यह वायरल हो रहा था कि महिंदा राजपक्षे पद से इस्तीफा देने के बाद अपने परिवार के साथ देश छोड़कर भाग गए हैं। अब जब इस तरह के हालात रहते हैं तो ऐसे में राष्ट्रपति की जिम्मेदारी कहीं ना कहीं बढ़ जाती है, क्योंकि gotabaya rajapaksa पर ना सिर्फ राजनीतिक स्थिरता बहाल करने की जिम्मेदारी है, साथ ही साथ में आर्थिक संकट को दूर कैसे करना है उसकी भी जिम्मेदारी है। आर्थिक संकट आखिर इतना बड़ा पैदा कैसे हो गया ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन राजनीतिक स्थिरता देश में नहीं है और इस वजह से कई देश जो हैं वो अभी sri lanka की मदद के लिए आगे आने में भी असक्षम नजर आ रहे हैं। भारत के लिहाज से बात करें तो भारत के लिए अकेले इस पूरे संकट को, संकट से निपटना आसान नहीं है और भारत को भी दूसरे देशों का सहयोग चाहिए होगा। ऐसे में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संगठन है उनकी जिम्मेदारी कहीं ना कहीं बढ़ जाती है। वो किस तरह से sri lanka की मदद ऐसे हालात में कर सकते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। वहीं राष्ट्रपति की जिम्मेदारी की हम बात कर रहे थे, gotabaya rajapaksa ने बाकायदा ट्विटर पर प्रदर्शनकारियों से अपील भी की है। उन, उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि वे चाहे जिस भी पार्टी के हों, लेकिन वे शांत रहें और हिंसा को रोक दें। जो हिंसा का माहौल बना हुआ है उस पर वो फिलहाल के लिए रोक लगा दें। नागरिकों के खिलाफ बदले से किसी भी तरह की कार्रवाई ना करें, gotabaya rajapaksa ने यह कहा है। साथ ही कहा है कि संवैधानिक जनादेश और आम सहमति के जरिए राजनीतिक स्थिरता बहाल करने और आर्थिक संकट को दूर करने की कोशिश लगातार की जाएगी। हम कोशिश करेंगे sri lanka इन हालात से उबर सके, लेकिन sri lanka के लिए इन हालात से उबर पाना बिल्कुल भी आसान नहीं होगा। ये तस्वीरें जो लगातार हम आपको दिखा रहे हैं, खबरें ये भी सामने आ रही हैं कि महिंदा राजपक्षे के पैतृक आवास जो उनका था, जो पैतृक घर उनका था, उसको फूंक दिया गया है। sri lanka में curfew लागू है।
उसके बावजूद भी हालात बेकाबू होते जा रहे हैं। मंगलवार को कोलंबो में प्रधानमंत्री के आधिकारिक आवास के पास एक शीर्ष श्रीलंकाई पुलिस अधिकारी के साथ मारपीट की खबर भी सामने आई है। इसके अलावा उनके वाहन में आग लगा दी गई। वरिष्ठ उप महानिरीक्षक देशबंधु तेनाकून कोलंबो में सर्वोच्च पद के अधिकारी हैं। उन्हें तुरंत इलाज की जरूरत है, उन्हें घर भेज दिया गया है। उन्होंने बताया कि भीड़ को तितर-बितर करने के लिए अधिकारी ने हवाई फायरिंग की थी। आखिर sri lanka इन हालात में कैसे पहुंच गया? वो कौन से फैसले सरकार ने लिए थे जिसकी वजह से आज sri lanka इस मुकाम पर खड़ा है? इस बारे में भी आपको जानना बेहद जरूरी है कि आखिर इस आर्थिक संकट की शुरुआत कहां से हुई थी। कुछ फैसले सरकार की ओर से लिए गए थे जिसके बाद इस तरह के हालात sri lanka में पनपे हैं। उनमें कई सारे महत्वपूर्ण थे, लेकिन सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो था वो था निर्भरता। चाहे बात चीन की हो, चाहे बात दूसरे देशों की हो, आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संबोधन में लगातार एक बात सुनते हो कि, होंगे कि आत्मनिर्भर भारत, भारत को आत्मनिर्भर बनाना है। लेकिन आत्मनिर्भर भारत का जिक्र क्यों करते हैं, वो क्यों महत्वपूर्ण है, वो sri lanka के हालात से आप समझ सकते हैं कि sri lanka कैसे दूसरे देशों पर ज्यादा निर्भर रहा, खुद के उत्पादन पर ज्यादा फोकस नहीं किया। इसके अलावा जो sri lanka के सबसे ज्यादा कमाई का जरिया था पर्यटन, कोरोना का ग्रहण उस पर ऐसा लगा कि जो पर्यटन था, पर्यटन का कारोबार था, वो भी पटरी से उतरता गया, जिसके बाद देश में विदेशी मुद्रा भंडार की कमी हो गई। ग्राफिक्स के जरिए उन पॉइंट्स पर भी एक नजर डाल लेते हैं कि आखिर वो कौन-कौन से फैसले थे, वो कौन-कौन सी बातें थी जो इसके लिए जिम्मेदार है। सबसे पहला, फर्टिलाइजर्स को बैन किया गया था। इसके अलावा टूरिज्म सेक्टर की बुरी हालत, जिस तरह से हमने अभी आपको बताया, साथ ही साथ ये वो थे, ये वो कारण हैं जिनकी वजह से sri lanka के हालात आज इस तरह के हो रहे हैं। sri lanka पर बढ़ता विदेशी कर्ज, विदेशी कर्ज के बोझ तले sri lanka ऐसा दबा कि अब हालात इस तरह के बन गए हैं, इस तरह के हालात sri lanka में पैदा होते हुए नजर आ रहे हैं। और इस बारे में आपको विस्तार से भी बताएंगे कि किस तरह से ये इस तरह के हालात पन, पनपे हैं। विदेशी जो मुद्रा भंडार sri lanka का था वो गिरता गया, जिसके बाद अब आगजनी, हंगामे, आक्रोश और हिंसा की तस्वीरें लगातार सामने आ रही हैं। ये वो बड़े कारण हैं क्यों एक देश को चलाते वक्त इन बिंदुओं पर ध्यान देना होता है, ये भी आपको बताएंगे।
आखिर कैसे इस तरह की स्थिति पैदा हो गई, उस पर भी विस्तार से बताएँगे। आयात पर ज्यादा निर्भरता, जिसका जिक्र थोड़ी देर पहले हमने किया था, यानी कि खुद उत्पाद करके निर्यात करने पर ज्यादा फोकस नहीं रहा, आयात पर ज्यादा निर्भरता रही, दूसरे देशों से ज्यादा आयात किया गया, उस पर फोकस रहा। और जब कोरोना की वजह से दूसरे देशों में हालात बिगड़े, sri lanka में भी हालात बिगड़े, तो विदेशी मुद्रा भंडार कम हुआ, तो फिर वो आयात नहीं हो पाया और विदेशी मुद्रा भंडार कम होने की वजह से बोझ तले इस तरह से दब गया कि अब हालात इस तरह के हैं कि हर कोई बेबस sri lanka में नजर आ रहा है, किसी को समझ नहीं आ रहा है कि अब करना क्या है, उनका भविष्य क्या है। वो सोच, सोचना यहां पर बड़ी बात sri lanka के लोगों के लिए हो गई है और इस हालात से पार पाना sri lanka के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। तो ये वो प्रमुख कारण है। सबसे पहले बात फर्टिलाइजर्स पर बैन की करेंगे। सरकार ने केमिकल फर्टिलाइजर्स को पूरी तरह से बैन करने और 100% ऑर्गेनिक खेती का निर्णय लागू कर दिया था, यानी कि जो खेती होगी उसमें फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल नहीं होगा। फर्टिलाइजर्स जो, जो है वो सरकार ने पूरी तरह से बैन कर दिए थे। केमिकल फर्टिलाइजर्स का मैं यहां पर बात कर रहा हूं। इस बदलाव ने sri lanka के एग्रीकल्चर सेक्टर को तबाह कर दिया, यानी कि जो sri lanka में कृषि थी वो तबाह हो गई, कृषि सेक्टर पूरी तरह से तबाह हो गया। सरकार के इस फैसले के चलते sri lanka का एग्री प्रोडक्शन आधा रह गया, यानी कि खुद का उत्पादन कम रह गया, जितना पहले होता था उसका 50% रह गया। अब अनाज की जमाखोरी समस्या को और विकराल बना रही है। अब जब इस तरह के हालात पैदा हो रहे हैं तो अनाज को स्टॉक किया जा रहा है और जब अनाज को स्टॉक किया जा रहा है तो फिर इसी अनाज को बाद में, बाद में महंगे दामों पर बेचा जाएगा। और जब अनाज स्टॉक हो रहा है, बाजार में नहीं है, यही एक वजह है कि मांग तो है लेकिन सप्लाई नहीं हो पा रही है और इसकी वजह से महंगाई चरम पर पहुंचती हुई नजर आ रही है। मैं चाहूंगा कि जो हमारी पैनल टीम है वो ग्राफिक्स उन कारणों को लगातार चलाती रहे जो, जिनका मैं लगातार जिक्र कर रहा हूं। फर्टिलाइजर्स पर बैन की मैं यहां पर बात कर रहा था, किस तरह से फर्टिलाइजर्स को बैन किया गया था, केमिकल फर्टिलाइजर्स पर रोक लगा दी गई थी, पूरी तरह से बैन, बैन कर दिया गया था, जिसके बाद जो sri lanka के किसान हैं वो खेती में केमिकल फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे थे और जब वो केमिकल फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे थे तो इसका असर जो खेती से उत्पादन होता है उस पर पड़ा, वो केवल आधा रह गया। आसान शब्दों में हम आपको समझाने की यहां पर कोशिश कर रहे हैं। और जब उत्पादन आधा रह गया तो फिर मांग पूरी नहीं हो पाई और जब मांग पूरी नहीं हो पाई तो महंगाई बढ़ गई और महंगाई बढ़ गई तो उसके बाद हालात किस तरह के हैं वो आप देख रहे हैं। इसके अलावा सबसे बड़ा जो कारण है वो है टूरिज्म सेक्टर का बिगड़ना। sri lanka में टूरिज्म सेक्टर से बहुत ज्यादा पैसा आता है। sri lanka की अर्थव्यवस्था में कृषि के बाद टूरिज्म सबसे महत्वपूर्ण सेक्टर है।
यहाँ पर लोग, आपको बता दें कि सुंदर सुंदर बीचेस यहाँ पर हैं, लोग देश दुनिया से घूमने के लिए यहाँ पर पहुँचते हैं पहुँचते हैं और इसका sri lanka की अर्थव्यवस्था में बेहद अहम योगदान है। बहुत ही important role tourism sector Sri Lanka का जो है वो इस सेक्टर की वजह से अर्थव्यवस्था पर पड़ता है और sri lanka का जो टूरिज्म सेक्टर है इसी वजह से बेहद महत्वपूर्ण है। अगर सरकारी आंकड़ों पर भी नजर डालें तो उसके मुताबिक टूरिज्म sri lanka की जीडीपी में 10 फीसद का योगदान देता है। अब आप खुद सोचिए, 10 फीसद का योगदान केवल टूरिज्म सेक्टर से आ रहा है। लेकिन टूरिज्म सेक्टर कैसे बिगड़ा? कोरोना काल शुरू हुआ, कोरोना फैला, उसके बाद कुछ कठोर कदम उठाने पड़े सरकार को। इसके अलावा लोग भी एहतियात बरतते हुए नजर आए, विदेश यात्रा में लोगों ने कमी की। sri lanka में जो टूरिज्म सेक्टर में पैसा आता है वो विदेशी जो पर्यटक वहां पर पहुंचते हैं, उसके बाद वहां पर जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो भी बढ़ता है। लेकिन जब कोरोना आया तो फिर लोगों का sri lanka आना बंद हो गया। पर्यटन जो कारोबारी हैं उनका पैसे कमाने का जो जरिया था वो खत्म होता गया और पर्यटन पर इसका बुरा असर पड़ा। लोग यहां नहीं आए, कृषि सेक्टर पहले से बदहाल था। आपने क्या किया? कोरोना आया, आपने केमिकल फर्टिलाइजर को बैन कर दिया, आपके अपने पास कुछ उत्पादन के लिए रहा नहीं, दूसरे देशों पर आप निर्भर हो गए। जो बाहर से थोड़ा बहुत आपका विदेशी मुद्रा भंडार आता था टूरिज्म सेक्टर के जरिए, वो भी कोरोना की वजह से उस पर भी ग्रहण लग गया। तो ये वो बड़ी वजह थी जिसने sri lanka को आज इन हालात पर पहुंचा दिया है। इसके अलावा विदेशी कर्ज का बढ़ना, हमारा पड़ोसी मुल्क चीन इसी कर्ज नीति के जरिए अपना जाल फैलाता हुआ नजर आ रहा है। जो चीन है उसकी कर्ज नीति में कई देश डूबते हुए भी नजर आ रहे हैं। कर्ज का जाल चीन इस तरह से फेंक रहा है कि उसमें फंसकर कई देश रह गए हैं। sri lanka के ऊपर अकेले चीन की अगर बात करें तो अकेले चीन का ही पांच बिलियन डॉलर से ज्यादा का कर्ज है। पांच बिलियन डॉलर से ज्यादा का कर्ज अकेले चीन का sri lanka पर है। इसके अलावा sri lanka के ऊपर भारत और जापान जैसे देशों के अलावा आईएमएफ जैसे संस्थानों का भी लोन उधार है। फिलहाल ये कर्ज बढ़कर 40 बिलियन डॉलर तक पहुंच चुका है। 40 बिलियन डॉलर तक कर्ज पहुंच चुका है। sri lanka इस स्थिति में नहीं है कि उस कर्ज को वापस कर सके। और जब कोरोना का प्रकोप हुआ और उसके बाद चीन जो लगातार sri lanka की मदद कर रहा था, उसके बाद उसने भी अपने हाथ पीछे खींच लिए। और अब जब इस तरह के हालात पैदा हुए हैं तो जो चीन sri lanka का बड़ा दोस्त बनने की कोशिश कर रहा था, इस वक्त वो चीन मदद क्यों नहीं कर रहा है, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। और इस पर sri lanka को भी कहीं ना कहीं सोचने की जरूरत होगी। लेकिन पहली प्राथमिकता जो sri lanka में इस वक्त राष्ट्रपति gotabaya rajapaksa की होगी, वो ये होगी कि किस तरह से राजनीतिक स्थिरता इस देश को प्रदान की जाए, क्योंकि इस तरह के हालात में राजनीतिक स्थिरता को पटरी पर लाना बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। महिंदा राजपक्षे के इस्तीफे के बाद तो हालात और भी बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ जो आर्थिक सुधार हैं, जब आप इस तरह से कर्ज के बोझ में दबते हैं तो फिर वो आर्थिक सुधार नजर नहीं आते हैं। साथ ही साथ विदेशी मुद्रा भंडार की बात भी कर लेते हैं। तीन साल पहले sri lanka के पास 7.5 बिलियन डॉलर का विदेशी भंडार था। जब वहां नई सरकार आई, जब वहां नई सरकार का गठन हुआ तो इसमें तेजी से गिरावट आई और पिछले साल नवंबर तक यह गिरकर 1.58 बिलियन डॉलर के स्तर पर पहुंच चुका। जो 7.5 बिलियन डॉलर का विदेशी मुद्रा भंडार था वो गिरकर पिछले साल नवंबर तक 1.58 बिलियन तक पहुंच गया। sri lanka के पास विदेशी कर्ज की किस्तें चुकाने लायक भी फॉरेक्स रिजर्व नहीं बचा है। तो आप खुद ब खुद जो तस्वीरें स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, यहां तक sri lanka कैसे पहुंचा वो हम आपको बता रहे हैं। आयात पर ज्यादा निर्भरता, sri lanka की समस्या को गंभीर बनाने में आयात पर बहुत ज्यादा निर्भर होना भी एक बेहद अहम फैक्टर है। चीनी, दाल, अनाज और दवा जैसी चीजों के लिए भी वो आयात पर निर्भर रहा, यानी कि इन चीजों का उत्पादन sri lanka अपने देश में खुद कर सकता था। केमिकल फर्टिलाइजर्स को बैन कर दिए गए, उत्पादन पर असर पड़ा। कोरोना की वजह से एग्रीकल्चर के बाद जो पर्यटन इंडस्ट्री है वो भी ठप पड़ गई, आयात के लिए दूसरे देशों पर निर्भर रहना पड़ा। ये वो कारण हैं जिनकी वजह से sri lanka आज इस स्थिति में खड़ा हुआ नजर आ रहा है। लेकिन जो देश हैं वो sri lanka की मदद क्यों नहीं कर पा रहे हैं, यहां पर यह समझना भी बेहद जरूरी है। आखिर वो कौन सी वजहें हैं जिनसे sri lanka की मदद करना देशों के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। लेकिन उससे पहले इन तस्वीरों को एक बार फिर से हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से लोग प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं, किस तरह से हालात sri lanka में नजर आ रहे हैं, वो हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। लगातार आप अपनी अपनी स्क्रीन पर sri lanka की तस्वीरों को देख रहे हैं जो तबाही और बर्बादी की निशानी बनकर सामने आ रही हैं। और इन ये जो तस्वीरें हैं वो sri lanka की पूरी कहानी को बयां कर रही हैं। sri lanka की अगर आबादी पर नजर डालें तो sri lanka की आबादी ज्यादा नहीं है, केवल 2 करोड़ 20 लाख के करीब की आबादी sri lanka में होगी। लेकिन वित्तीय और राजनीतिक संकट जो पैदा हुए हैं वो इस आबादी को भी कंट्रोल करना सरकार के लिए मुश्किल होता हुआ नजर आ रहा है। sri lanka साल 1948 में ब्रिटेन से आजाद हुआ था। उसके बाद ऐसा पहली बार है जब इस तरह के हालात sri lanka में पैदा हुए हैं। बुनियादी चीजों की जो कीमतें हैं वो भी आसमान छूती हुई नजर आ रही हैं। सरकार ने जो गलत फैसले लिए उसे भी इसके लिए बड़ी वजह माना जा रहा है। सार्वजनिक सेवाओं के लिए विदेशों से बड़ी रकम कर्ज के रूप में sri lanka ने ली थी, जिसकी वजह से वो कर्ज के बोझ में डूबता हुआ नजर आ रहा है। बढ़ते कर्ज के अलावा कई दूसरी चीजों ने भी देश की अर्थव्यवस्था पर चोट की है, जो हमने आपको अभी बताई है कि किस तरह से वहां पर हालात बिगड़े। इसके अलावा sri lanka में जो प्राकृतिक आपदाएं हैं उनका भी एक अहम फैक्टर sri lanka की इस तबाही के लिए जिम्मेदार रहा है। भारी बारिश, मानव निर्मित तबाही तक इसमें शामिल है। रासायनिक उर्वरकों पर सरकार का प्रतिबंध, ये तमाम वो चीजें हैं जिसकी वजह से ना सिर्फ किसानों की फसलें बर्बाद हुई बल्कि sri lanka भी अब बर्बादी की कगार पर पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। sri lanka में हालात इसलिए ज्यादा बिगड़े क्योंकि कर्ज ज्यादा हो गया था। उसके बाद कर्ज को चुकाने के लिए sri lanka को विदेशी मुद्रा भंडार पर निर्भर रहना पड़ा था और उसकी वजह से विदेशी मुद्रा भंडार भी लगातार गिरता गया है। जो 7.5 कभी हुआ करता था वो 1.5 पर पिछले साल नवंबर पर पहुंच गया था। तो इस वजह से sri lanka में हालात बिगड़े हैं। आम लोगों के लिए स्थितियां तो बहुत बुरी हो गई हैं। यहां पर लोगों को बुनियादी सामान के लिए घंटों तक लाइन में लगना पड़ रहा है और वो भी उनको एक सीमित मात्रा में मिल रहा है क्योंकि पर्याप्त सामान sri lanka के पास मौजूद नहीं है। हफ्तों में दुकानों को बंद करना पड़ रहा है क्योंकि फ्रिज, एयर कंडीशनर या फिर पंखे चल नहीं रहे हैं। बिजली कटौती भी बड़ी मात्रा में हो रही है, 16-16 घंटे बिजली गुल हो रही है। तो ये वो तमाम फैक्टर हैं जिसकी वजह से sri lanka में इस तरह की स्थिति बन गई है। तो ये तो रही बात sri lanka में जिस तरह के हालात बने हैं उनके पीछे के कारणों की। सरकार के जो फैसले थे वो भी इसके लिए जिम्मेदार हैं। किस तरह से सरकार के फैसलों की चोट पहले किसानों को खेत तक पहुंची और उसके बाद उसने अर्थव्यवस्था पर भी चोट की और sri lanka इस हालात में आज खड़ा हुआ है। अब बात sri lanka की मौजूदा स्थिति पर भी कर लेते हैं कि वहां के लोगों को किस तरह की दिक्कतें हो रही हैं। ग्राफिक्स के जरिए वो भी आपको बता देते हैं। तो sri lanka में अनाज के लिए मारामारी है, दूध दवा की किल्लत देखने को मिल रही है, लोग परेशान हैं, घंटों लाइनों में लगे हुए हैं, अनाज नहीं मिल रहा है, अनाज के लिए मारामारी देखने को मिल रही है, दवा नहीं मिल पा रही है, बच्चों के लिए दूध नहीं मिल पा रहा है। इस तरह के हालात से sri lanka गुजर रहा है। जरा सोचिए, किस तरह से वहाँ के लोगों की ज़िंदगी चल रही होगी। 16 घंटे की बिजली कटौती की जा रही है। 24 घंटे में से 16 घंटे बिजली कटौती की जा रही है। पंखे नहीं चल रहे हैं, फ्रिज नहीं चल रहे हैं, एयर कंडीशनर काम नहीं कर रहे हैं और sri lanka में ये बिजली 16 घंटे गुल होना ये इस बात का संकेत दे रहा है कि sri lanka अंधेरे की ओर बढ़ता हुआ जा रहा है और इस अंधेरे से अगर sri lanka को उबरना है तो कुछ कड़े फैसले जल्द लेने होंगे और दुनिया के तमाम देशों से भी sri lanka को मदद की अपील ज़रूर कर, sri lanka कर रहा है, लेकिन उन देशों को भी sri lanka की मदद के लिए आगे आना होगा। इसके अलावा एटीएम में कैश नहीं है। एटीएम में लोग जा रहे हैं, सोच रहे हैं कि वो अपने पैसे निकाल लेंगे जो पैसे उन्होंने बैंकों में जमा किए हैं, लेकिन हालात इस तरह के हो गए हैं कि sri lanka में जो एटीएम है उनमें कैश ही नहीं है, लोगों को पैसे नहीं मिल पा रहे हैं, जिसकी वजह से sri lanka के लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लोगों के सिलेंडर खाली हो चुके हैं, गैस भरवाने के लिए लंबी लाइनें लगी हुई हैं, शाम का खाना कैसे पकेगा ये लोग सोच रहे हैं, क्योंकि किलोमीटर लंबी लाइनें अगर गैस सिलेंडर रिफिल करने के लिए लगेंगी तो फिर आप खुद ब खुद सोच सकते हैं कि किस तरह के हालात sri lanka में पैदा होते हुए नजर आ रहे हैं और sri lanka किस दिशा में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि जो एलपीजी है या फिर दूसरे पेट्रोल और डीजल की बात हम कर लें, इसकी किल्लत sri lanka में हो गई है और जिस तरह से दुनिया के तमाम देश इस वक्त बढ़ते पेट्रोल या फिर एलपीजी और जो कच्चा ईंधन होता है, कच्चा तेल होता है, उसकी कीमतें जब दुनिया में आसमान छू रही हैं और इस तरह के हालात जब sri lanka में हैं तो फिर इनसे पार पाना बिल्कुल भी आसान नहीं रहता है किसी भी देश के लिए, क्योंकि तमाम दुनिया के देशों में पेट्रोल डीजल महँगा हुआ है, एलपीजी महँगी हुई है, भारत में भी इसका असर देखने को मिल रहा है और sri lanka जब इस तरह के हालात से गुजर रहा है, ऐसे में sri lanka को भी इस मुश्किल से दो चार होना पड़ रहा है। साथ ही साथ गो गोटाबाया गो के नारों की गूंज देखने को मिल रही है। राष्ट्रपति gotabaya rajapaksa से इस्तीफे की मांग की जा रही है। लोग कह रहे हैं कि gotabaya rajapaksa इस्तीफा दें। नारों से sri lanka गूंज रहा है, लेकिन क्या इस प्रदर्शन से sri lanka को वो हल मिल जाएगा जिस हल को sri lanka तलाश रहा है? ये अपने आप में बड़ा सवाल है। sri lanka में प्रदर्शन क्यों हो रहा है, आपके मन में यह सवाल भी उठ रहा होगा। अगर इस तरह की दिक्कतें हैं तो उनसे पार पाने के लिए काम उन पर किया जाना चाहिए, वो भी हम आपको बता देते हैं। दरअसल प्रदर्शनकारियों ने मार्च के अंत में राजधानी कोलंबो की सड़कों पर उतरकर सरकार से कार्रवाई और जवाबदेही की मांग की थी।
जनता की निराशा और गुस्सा 31 मार्च को उस वक्त फूट पड़ा जब प्रदर्शनकारियों ने राष्ट्रपति के निजी आवास के बाहर ईंटें फेंकी और आग लगा दी गई थी। पुलिस ने विरोध प्रदर्शन को रोकने के लिए आँसू गैस और पानी की बौछारों का इस्तेमाल किया और उसके बाद 36 घंटे का कर्फ्यू लगा दिया गया था। राष्ट्रपति राजपक्षे ने 1 अप्रैल को राष्ट्रव्यापी आपातकाल की घोषणा की थी। उसके बाद अधिकारियों को बिना वारंट के लोगों को हिरासत में लेने और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को ब्लॉक करने का अधिकार मिल गया था। यानी कि किसी की परमिशन लेने की जरूरत नहीं थी, सीधा आप गिरफ्तार कर सकते थे। इसके अलावा जो सोशल मीडिया है उसमें किसी भी तरह से पोस्ट ना हो सके, उसको ब्लॉक करने का अधिकार भी जो है वो पुलिस अधिकारियों को मिल गया था और इसके लिए किसी तरह के वारंट की जरूरत भी नहीं थी। यानी कि लोगों की स्वतंत्रता पर इसका सीधा असर पड़ा था। लोगों की स्वतंत्रता पर जब असर पड़ा तो लोग इससे परेशान हो गए, जिसके बाद प्रदर्शन तेज हो गया। कर्फ्यू की परवाह किए बिना प्रदर्शन अगले दिन और बढ़ गए, जिसके बाद पुलिस ने सैकड़ों प्रदर्शनकारियों को यहां पर गिरफ्तार भी किया था। और फिर देखते ही देखते ये जो बवाल, हिंसा और हंगामा है वो लगातार बढ़ता ही गया, प्रदर्शन और उग्र होता गया। लेकिन sri lanka में अब आगे क्या होगा इस पर भी बात करना बेहद जरूरी है। sri lanka अब यह चाहता है कि आईएमएफ उसे वित्तीय सहायता दे, उसे वित्तीय सहायता मिलेगी तो फिर sri lanka इस तरह के हालात से उबर सकता है। राष्ट्रपति राजपक्षे ने पिछले महीने एक संबोधन के दौरान भी कहा था कि आईएमएफ से पैसा लेने के फायदे नुकसान के बारे में सोचा था और फिर संस्था से बेल आउट लेने का फैसला किया, जबकि उनकी सरकार ऐसा करने के पक्ष में नहीं थी। sri lanka ने चीन और भारत से भी मदद मांगी है। भारत पहले ही मार्च में एक बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन जारी कर चुका है, लेकिन कुछ विश्लेषकों ने चेतावनी दी कि यह सहायता संकट को हल करने के बजाय इसे खींच सकती है। आगे क्या होगा इसको लेकर के अभी कुछ भी स्पष्ट नहीं कहा जा सकता है। अनिश्चितता लगातार बनी हुई है। देश के केंद्रीय बैंक के मुताबिक नेशनल कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन सितंबर में 6.2 फीसद से फरवरी में 17.5 फीसद यानी कि करीब तीन गुना हो गया है और sri lanka को इस साल के बाकी वक्त में करीब चार बिलियन डॉलर का कर्ज भी चुकाना है, जिसमें एक बिलियन डॉलर का अंतर्राष्ट्रीय सॉवरेन बॉन्ड भी शामिल है जो जुलाई में मैच्योर होता है। sri lanka में बिगड़ते हालात से अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षकों की चिंताएं बढ़ गई हैं। 5 अप्रैल को एक प्रेस ब्रीफिंग में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार के उच्चायुक्त के प्रवक्ता ने कहा था कि sri lanka की आधिकारिक जो प्रतिक्रिया है उस पर उन्होंने चिंता व्यक्त की थी। उन्होंने ये कहा था कि कर्फ्यू, सोशल मीडिया ब्लैकआउट और विरोध प्रदर्शनों को रोकने के लिए पुलिस की कार्रवाई की वजह से लोग अपने हालात के बारे में नहीं बता पाएंगे। असंतोष को दबाने या शांतिपूर्ण विरोध में बाधा डालने के लिए इन तरीकों का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए।
तो sri lanka में अब आगे क्या होगा ये कोई नहीं जानता है, लेकिन जिस तरह के हालात sri lanka में बने हुए हैं, इसके बाद sri lanka की मदद कैसे की जाए ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि देशों के लिए sri lanka की मदद करना भी आसान नहीं है। दुनिया के तमाम देश इस वक्त कोरोना जैसी महामारी से जूझ रहे हैं, कुछ देशों में अभी मामले बढ़े हैं। ऐसे में जो अपना संकट है उससे निपटना ही देशों के लिए चुनौती बन गया है। ऐसे में sri lanka की मदद करना किसी भी देश के लिए आसान नहीं होने वाला है। हालांकि इस दिशा में लगातार sri lanka मदद की अपील कर रहा है। वो चाहता है कि आईएमएफ से उसे कर्ज मिल जाए, उसकी वित्तीय हालत उस कर्ज के जरिए ठीक हो सके। लेकिन क्या sri lanka की वित्तीय हालत कर्ज लेने से ही ठीक होगी? sri lanka जो sri lanka कभी हुआ करता था वो sri lanka कैसे बनेगा? जो लंका कभी सोने की हुआ करती थी उसकी हालत आज ऐसे कैसे हो गई? जिस महिंदा rajapaksa ने 2004 में प्रधानमंत्री की कुर्सी संभाली थी, उस वक्त सुनामी जैसे हालात का सामना किया था। आखिर जब हालात इतने बिगड़े तो क्या उनका इस्तीफा देना जरूरी था? क्या जो आर्थिक संकट से sri lanka जूझ रहा था, उनके इस्तीफे के बाद जो राजनीतिक संकट है उस पर sri lanka फंसता हुआ नजर नहीं आ रहा है। समाधान क्या है, यह सबसे बड़ा सवाल है। और उम्मीद तो हम यही करेंगे कि sri lanka के लोगों तक मदद पहुंचेगी। वो मदद कैसे पहुंचेगी और sri lanka डूबने से कैसे बचेगा, ये अभी भी बड़ा सवाल बना हुआ है। क्या आईएमएफ से sri lanka को कर्ज मिल पाएगा, इस पर भी नजरें लगातार बनी रहेंगी। लेकिन जिस तरह के हालात अभी sri lanka में हैं वो बेहद चिंताजनक नजर आ रहे हैं। फिलहाल के लिए इस खास पेशकश में इतना ही। देश दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए बने रहिए AB Star News के साथ, क्योंकि यहां पर खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता।